Hi everyone, my name is shivansh bhasin. Welcome back to the channel theinvestrology. So guys, कल थर्सडे की एक्सपायरी है, बहुत ज़्यादा स्पेशल दिन है और हम लोगों को आज बहुत ज़्यादा सेल ऑफ देखने को मिला है मार्केट के अंदर। सो मंडे और ट्यूसडे में दो दिन से लगातार सेलिंग के ही पर्सपेक्टिव में था, बिकॉज जब भी हम देखते थे कि लास्ट मोमेंट पे लास्ट आवर के अंदर ही एक बाइंग आती थी, अगेन हम लोग एक गैप अप देखते थे, वो गैप अप पिछले लेवल स्विंग हाइस को भी ब्रेक करता था, बट इवेंचुअली वो नीचे आ जाता था एंड उसके बाद अगेन लास्ट आवर के अंदर हम लोगों को एक अच्छी बाइंग देखने को मिलती थी। सो बेसिकली पूरा सेलर्स ट्रैप होने की कोशिश हो रही थी, बट uh, मेरा पॉइंट ऑफ व्यू चेंज नहीं हो रहा था, तो मैंने कल वीडियो नहीं डाली सोच के कि मार्केट आई थिंक अभी बिल्कुल, uh, इनडिसाइसिव वर्क कर रही है, तो लेट्स सी कि जब तक कोई ब्रेकडाउन नहीं आता, जब तक कुछ हमें एक स्पेशल चीज़ नहीं देखने को मिलती है, कुछ लेवल्स ब्रोक होते हुए, तब तक हम आप लोगों को ट्रेड देने नहीं वाले। बिकॉज मंडे और ट्यूसडे दोनों हम लोगों ने बैंक निफ्टी निफ्टी के अंदर पर्सपेक्टिव रखा, वो दोनों टाइम हमारा गलत गया, बट आज के दिन वो एग्जैक्टली सही गया बिकॉज टेंशन थी वहाँ पे ऊपर लेवल्स पे, और जिस तरीके से हम इकोनॉमी के अंदर देख रहे थे, जो न्यूज़ चल रही थी जापान के अंदर जो बॉन्ड यील्ड्स का वो जो रेट है वो उसे बढ़ा दिया गया है, रेंज बढ़ा दी गई है, तो वो थोड़े बहुत फैक्टर्स थे जो इंक्लूड थे, उसकी वजह से आज मार्केट हमें ज़्यादा देखने को गिरते हुए मिली है। कल भी सेम चीज़ थी, अगेन कल ही सबसे बढ़िया रिजल्ट आया था, बट कल भी मार्केट नीचे गई थी बट अच्छे से रिकवर कर गई थी। आज बहुत ज़्यादा फॉल करी है, तो चेक करते हैं कि क्या ये लेवल्स ब्रेक हो सकते हैं, क्या अभी अपने सपोर्ट पे या नहीं है, सारी बातों का डिस्कशन आज करते हैं। चलते हैं अपने ट्रेडिंग सेटअप की तरफ। तो गाइस हम लोग अपने ट्रेडिंग सेटअप की तरफ आ चुके हैं। सबसे पहले मैं निफ्टी आपको दिखा देता हूँ। सो निफ्टी पे ऑब्वियसली मैं आपको यहाँ पर एक बार चेक करके दिखा देता हूँ। इस लेवल पे भी हम लोगों ने बताया था कि ये एक पर, sorry not this particular level, ये एक लेवल है जिसके ऊपर four eighteen thousand four hundred and ten या twenty, I think four hundred and twenty का लेवल है। ये पर्टिकुलर लेवल है, इसके ऊपर अगर जाता है तो मार्केट में एक बाइंग आ सकती है, अदरवाइज नहीं आ सकती है। तो एक बार मैं फिफ्टीन मिनट्स का टाइम फ्रेम ओपन करता हूँ। व्हाट हैपेंड इज कि इस लेवल के ऊपर गया, एक गैप अप ओपनिंग हम लोगों को देखने को मिली एंड आफ्टर दैट एक टर्न अराउंड आया और एक हेवी सेलिंग प्रेशर आज हमें देखने को मिला। दो दिन से हमारा वही था बट सेलिंग आज बहुत ज़्यादा ही स्पेशल आया है। सो अब चेक करते हैं एक बार कि अभी किस लेवल पे ये ट्रेड कर रहा है। सो मैंने सारे बॉटम्स को कनेक्ट करके एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करी हुई है, अपने सारे लोज को कनेक्ट करते हुए एग्जैक्टली उस लेवल पे रुका है। एंड अगर आप Telegram को चेक करोगे तो एग्जैक्टली मैंने यही लेवल बताया था एटीन थाउजेंड वन फोर्टी रुपीज़ का, कि जहाँ पे जाके मार्केट पॉज ले सकती है because of this particular trend line और ये जो एक लेवल आ रहा था जहाँ पे एक सपोर्ट लाइन थी इस लेवल का। सो, उस लेवल को रीटेस्ट कर दिया है, टेस्ट कर चुका है। अब हमें देखना है क्या ये लेवल ब्रेक होता है या नहीं होता। इसके अलावा अगर आप चेक करोगे तो एक रेंज के अंदर, एक फॉलिंग चैनल के अंदर ये पर्टिकुलर स्टॉक काम कर रहा है और एग्जैक्टली चैनल के बॉटम को टेस्ट कर रहा है along with this particular rising trend line. So I think यहाँ पर एक बार पॉज लेने की कोशिश कर सकता है। सो मैं एक बार आपको बता देता हूँ, अगर ये eighteen thousand one forty, eighteen thousand one thirty के नीचे जाता है और एक शार्प क्लोज नीचे फॉल या फिफ्टीन मिनट्स की कैंडल की भी क्लोजिंग देखने को मिलती है, देन हम अपना एक सीधा ट्रेड ले सकते हैं जो हमें ईजिली सेवनटीन थाउजेंड नाइन एट्टी तक भी लेकर जा सकती है। अच्छा टारगेट मिल सकता है हम लोगों को, हंड्रेड प्लस पॉइंट्स का टारगेट मिल सकता है।
सो मेक श्योर अगर ये 17,130 के नीचे क्लोज होती है 50 मिनट्स की कैंडल तो ही हमें शॉर्ट ट्रेड लेना है और एक एग्रेसिव सेल ऑफ हमें भी देखने को दोबारा मिल सकता है, ठीक है। अदरवाइज अगर ये इसी लेवल पे पॉज करता है then we have to be patient, हमें चेक करना होगा कि क्या होगा, या तो मार्केट साइडवेज जा सकती है या तो मार्केट ऊपर जा सकती है। आप यहाँ चेक कर सकते हैं ये पर्टिकुलर लेवल है। मैं let me just remove this drawings, मैं ये चैनल्स और ये सारी चीज़ें हटा देता हूँ अभी आप लोगों के लिए, ठीक है। या सो अभी व्हाट हैपेंड इज, ये भी मैं लेवल्स हटा देता हूँ, कंफ्यूजन ना हो। तो अभी आप देख सकते हो कि मार्केट एक lower lows and higher highs and lower lows maintain कर रही है, ठीक है। सो वहाँ पे अभी कोई एक सिंपल सिग्नल नहीं मिला कि हम किस तरीके से यहाँ पर ट्रेड लेकर चल सकते हैं। सो अगर हम यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ करते हैं तो exactly at this particular level ही हमें ये देखने को मिल रही है। As you can see it here, एक बहुत अच्छा यहाँ पर मेरे को एक साइन देखने को मिल रहा है। सो मोस्ट प्रोबेबली मैं यहाँ पर एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि मार्केट डेफिनेटली फॉल करना चाहे तो कर सकती है, बिकॉज ये जो बड़ी मोमेंटम आई है इस पे जितने भी सेलर्स बायर्स थे वो सबके सब ट्रैप हो चुके हैं, जो कि लास्ट आवर के अंदर ये बाइंग आती थी। एंड लास्ट आवर में इन लोगों ने यहाँ पर भी सोचा था कि एक बाइंग आ सकती है, बट वो बाइंग बन नहीं पाई, तो दैट मीन्स कि sellers are aggressively active. So अगर ये लेवल ब्रोक होता है तो और क्लोजिंग मिलती है तो एक बहुत बढ़िया ट्रेड मिल सकता है। अदरवाइज मार्केट अगर मैं बात मान, इसकी देख कर चलूँ तो मार्केट इन लेवल्स के आसपास सस्टेन कर सकती है। दैट मीन्स कि this can be the resistance और ये हमारा एक सपोर्ट है। इस रेंज के ऊपर हम बाइंग के बारे में सोच सकते हैं एंड इस रेंज के नीचे हम सेलिंग के बारे में सोच सकते हैं, या मोस्ट प्रोबेबली मार्केट इसी रेंज के अंदर रह सकती है। अब दूसरी बात, अगर मार्केट कल इसी रेंज के अंदर खुलती है या बड़ा गैप अप बड़ा गैप डाउन हमें देखने को नहीं मिलता और हम देखते हैं कि विद इन थर्टी मिनट्स भी मार्केट इसी रेंज के अंदर कंसोलिडेट कर रही है, तो हम इसके ऊपर का कॉल और इसके नीचे का पुट भी शॉर्ट करके चल सकते हैं। दैट मीन्स कि मार्केट एक डेढ़ बजे तक तो मोस्ट प्रोबेबली शायद इस रेंज के अंदर ही रहेगी, ठीक है। एंड जब ब्रेकआउट आएगा तो हम आइदर साइड के ऑप्शन को हटा सकते हैं एंड मिक्स सिंपल या फिर कॉल ऑप्शन ट्रेड भी ले सकते हैं, पुट ऑप्शन ट्रेड भी ले सकते हैं एंड उस पोजीशन से हम लोग स्क्वायर ऑफ कर सकते हैं। तो ये चीज़ चेक करनी है, अगर इस रेंज के अंदर ही होती है और आधे घंटे तक भी इस रेंज के अंदर ही मोमेंटम आ रहा है, कोई बड़ी बिग मूव्स कैंडल्स नहीं आ रही है, तो दैट मीन्स कि मार्केट डेढ़ बजे तक के आसपास या साढ़े बारह एक बजे के आसपास तक यहीं पर ही कंसोलिडेट कर सकती है, ठीक है। इसका भी फायदा आप उठा सकते हो। अब बात करें एक बार बैंक निफ्टी की। तो बैंक निफ्टी पे एक बहुत बढ़िया ट्रेड हम लोगों को देखने को मिला था, बट मैं एक्टिव नहीं था तो मैंने नहीं दिया। एक बहुत बढ़िया हेड एंड शोल्डर पैटर्न था जिसका ब्रेकडाउन दिया 43,000 से एंड एक बहुत बढ़िया फॉल हमें देखने को मिला और ये ट्रेंड लाइन का भी ब्रोक था। Let me just show you, ठीक है। ये पर्टिकुलर ट्रेंड लाइन थी एंड ये लेवल था जो हेड एंड शोल्डर पैटर्न बनाया था। इस लेवल को बहुत अच्छे से इसने ब्रेक करा एंड एक हैवी सेल ऑफ हमें उसी टाइम आते हुए देखने को मिल गया था। ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 600 पॉइंट का फॉल हम लोगों ने देखा इस पर्टिकुलर बैंक निफ्टी ट्रेड के अंदर। अब करना क्या है, सो एक बार मैं डेली टाइम फ्रेम ओपन कर देता हूँ and let me remove all the drawings.
तो यहाँ पर आप चेक कर सकते हो कि किस तरीके से यहाँ पर ट्रेड्स बन रहे हैं। ऊपर एक मॉर्निंग स्टार था एंड आफ्टर that एक फॉल आया, मार्केट साइडवेज रही, गैप अप हुआ और एक बड़ा फॉल हमें देखने को मिला। सो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट अगर मैं मान के चलूँ तो इतने लेवल तक की क्लोजिंग, इतने लेवल तक ऑलमोस्ट ट्वेंटी फोर्थ नवंबर तक एक महीने के जितने भी ऊपर ट्रेड्स थे वो सारे के सारे एक कैंडल ने वैनिश कर दिया, ठीक है। अब यहाँ पे अगर हम मान के चले तो इसके नीचे भी बहुत टाइम इसने हर्डल्स लिए हैं, आप देख रहे हो पॉज लिया है, इधर गैप अप्स हुए हैं, यहाँ पर इसने पॉज लिया, यहाँ पर तो नीचे फॉल जाते समय एक बड़ा ड्रास्टिक फॉल नहीं आ सकता, market will take a pause और उसके बाद जाके एक आएगा। On a daily time frame आप ये भी चीज़ चेक कर सकते हो कि 50 के नीचे जाके आरएसआई ट्रेड करना शुरू कर गया बैंक निफ्टी के अंदर, और निफ्टी को अगर हम चेक करें तो उसने भी 50 पे एक रेजिस्टेंस लिया एट दिस पर्टिकुलर लेवल यहाँ पे, और अब दोबारा नीचे जाना स्टार्ट कर गया। सो दैट मीन्स कि मार्केट में एक अपसाइड लिमिटेड है, बहुत मुश्किल है, एंड डाउनफॉल अभी भी हम लोगों के एक अच्छा फॉल देखने को मिल सकता है। सो मेक श्योर हम एग्रेसिवली बाइंग ना करें, सेल ऑन राइज जो मैं आप लोगों को तीन चार दिन से कह रहा हूँ उस पर फोकस करो। येस, कभी कभार स्टॉप लॉसेस हिट होने के चांसेस हैं, बट अगर आप इस स्ट्रैटेजी को फॉलो करोगे तो एक टाइम बड़ा पैसा मिल सकता है जो हमें आज के ट्रेडिंग सेशन में मिल जाता, ठीक है। सो अब बात करते हैं कुछ स्टॉक्स की। सबसे पहला स्टॉक है VEDL, ये मैं दोबारा आप लोगों को दे रहा हूँ। अगर by chance market sideways to slightly up trend रहता है, बिकॉज मार्केट अभी एग्जैक्टली अपने लॉन्ग टर्म सपोर्ट पे है, ठीक है, अगर वहां से वो पॉज लेता है तो स्टील सेक्टर, मुझे लगता है स्टील हो गया, फर्टिलाइजर सेक्टर हो गया एंड इंफ्रा हो गया, ये कुछ सेक्टर्स और रेलवे, ये कुछ सेक्टर्स हैं क्योंकि बजट आने वाला है उसके थ्रू ये हाइप ले सकते हैं। तो बाय ऑन डिप स्ट्रैटेजी इन पे अच्छा सूट कर सकता है। सो, अभी भी एक ये फ्लैग एंड पोल पैटर्न के अंदर ये एक रेंज के अंदर ये डेवलप्ड है। अगर ये अपने इस लेवल को दैट इज अभी ट्रेड कर रहा है थ्री थ्री जीरो थ्री पे, अगर ये थ्री जीरो फाइव या थ्री जीरो सिक्स के ऊपर जाना स्टार्ट करता है, हम इस पर एक बाइंग बना सकते हैं, चार पाँच रुपये का टारगेट ये पर्टिकुलर स्टॉक दे सकता है। बट अगर नीचे जाता है तो उसको आप इग्नोर कर दीजिएगा। बट आई थिंक अभी भी एक छोटे से सपोर्ट पे है माइनर, तो अगर ये ब्रेक नहीं होता दोबारा कल का लो, सॉरी आज का लो, तब तक हम इस पर एक अपनी बाय पोजीशन बना के रख सकते हैं। First stock is Vedanta. Second stock is Eicher Motors. ये मेरा एक बाय ट्रेड हुआ करता था, बट अब मैं ये सेलिंग के लिए दे रहा हूँ। अगर मार्केट फॉल करती है तो इस पर एक अच्छा पैसा बन सकता है। आप देख सकते हैं आरएसआई में दिखा देता हूँ, आरएसआई बहुत टाइम से फिफ्टी के नीचे ही ट्रेड कर रहा है। मल्टीपल इसने रीटेस्ट करने की कोशिश करी है ब्रेकआउट के लिए, बट वो ट्राई नहीं कर पाया। एंड अभी भी ज़्यादा फोर्टी के आसपास ही ट्रेड कर रहा है, दैट मीन्स अभी भी नीचे जाने की पोटेंशियल इस पर्टिकुलर स्टॉक पे है। आप देख सकते हैं एक head and shoulder pattern type develop हुआ है, ये नेकलाइन है। अगर ये नेकलाइन ब्रेक होती है then we can expect a very good fall. So right now अभी ट्रेड कर रहा है थर्टी टू सेवेंटी रुपीज़ के आसपास, थर्टी टू फिफ्टी के नीचे एक अच्छा एग्रेसिव शॉट इसके अंदर हम बना सकते हैं, एक अच्छे टारगेट्स भी ये पर्टिकुलर स्टॉक दिखा सकता है। अभी भी ज़्यादा सेल ऑफ आया नहीं है तो ये अच्छा खासा गिरने की इसके चांसेस बढ़ सकते हैं।
अब बात करते हैं आज थर्ड स्टॉक की, दैट इज कॉन्फिपिट। ये पर्टिकुलर स्टॉक है जो मैं आप लोगों को बाय करने के लिए ही सलाह दूंगा। इस पर शायद हमें कल मोमेंटम देखने को मिल सकती है। Let me open a weekly time frame for you. इस वीकली टाइम फ्रेम पे इसने एक head and shoulder pattern develop करा है। ये इसका ऑल टाइम हाई है जो हम एक्सपेक्ट करने की मोस्ट प्रॉब्ली आ सकता है। This is not the all time high, but ये पहला टारगेट हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं जिसने इस वीक के अंदर ही टेस्ट करा है एटी नाइन रुपीज़ का लेवल। आप चेक कर सकते हो बिकॉज इसके ऊपर अभी तक हमें क्लोजिंग देखने को नहीं मिली थी और वही इसके लिए पर्टिकुलर रेजिस्टेंस भी बना था। सो मैं एक बार टू आवर्स का टाइम फ्रेम ओपन करता हूँ and on a two hours time frame यहाँ पर बहुत टाइम बाद जाके आई थिंक इसने एक बहुत अच्छा ब्रेकआउट दिया है एंड uh, एक बार वॉल्यूम्स को भी चेक कर लेते हैं। So volumes are also very good. So particular stock ठीक लग रहा है। एक बार अगर मैं फिबोनाची रिट्रेसमेंट का यूज़ करता हूँ तो ना फिबोनाची रिट्रेसमेंट ये एक जोन है जिस जोन के अंदर अगर ये स्टॉक पॉज लेके बाउंस करता है तो हमें एक अच्छे रिजल्ट मिल सकते हैं। अगर बाय चांस कल ये स्टॉक नीचे आना स्टार्ट करता है लेट से, ठीक है, अभी एट्टी टू रुपीज़ पे एट्टी टू रुपीज़ एटी थ्री के आसपास चल रहा है और जो एटी रुपीज़ का इसका अभी रिसेंट सपोर्ट है जो हम मान के चल रहे हैं। अगर बाय चांस ये नीचे आना स्टार्ट करता है एटी के आसपास, यहाँ पर हम देखते हैं एक हैमर बनती है, एक साइडवेज ट्रेंड चले जाता है और वॉल्यूम्स हल्का से इंक्रीज करना स्टार्ट करते हैं तो हम एक बाइंग बना सकते हैं। अदरवाइज हम बाय करेंगे इस पर्टिकुलर हैमर के ऊपर, दैट इज 83.80, एक रुपया ऊपर जाके ट्रेड करता है तो कॉन्फिपिट के अंदर हमें एक अच्छा ट्रेड मिल सकता है for again target of the same जो कि हम लोगों को आज देखने को मिला था, दैट इज 89.90 रुपीज़ का टारगेट। ठीक है, तो एक स्टॉक बाय के लिए है, दूसरा स्टॉक साइडवेज है, अगर मार्केट साइडवेज रहती है तो शायद वी डी एल वेदांता अच्छा कर सकता है। एक थर्ड स्टॉक हमारा आयशर मोटर शॉर्ट के लिए है। तो ये था, एक बार मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ ओपन इंटरेस्ट का डाटा निफ्टी का। आप देख सकते हो सारे के सारे पुट राइटर्स ऑलमोस्ट जा चुके हैं and heavy call writers positions are active. आप यहाँ पर भी चेक कर सकते हो, कहीं पर भी हमें आसपास के भी पुट राइटर्स एक्टिव देखने को नहीं मिल रहे हैं। अब जो एक्टिव है वो 18,000 पे है एंड 18,200 पे है। सो दैट मीन्स कल अगर मार्केट इसी लेवल पे खुलती है तो मार्केट साइडवेज जाएगी बिकॉज ऊपर भी कॉल राइटर और नीचे भी हैवी पुट राइटर्स की पोजीशन बनेगी। तो बीच में मान के चल सकते हैं कि थोड़ी बहुत टेंशन होगी जिसकी वजह से हम कॉल और पुट दोनों शॉर्ट करके पैसा कमा सकते हैं। आइदर साइड जिधर भी ब्रेकआउट ब्रेकडाउन आएगा वहाँ पे हमें एक अच्छा ट्रेड भी मिल सकता है। So that's it for today guys. I hope आपको वीडियो पसंद आई है। Make sure to like this video, subscribe to our channel and Telegram को जरूर फॉलो करना। यस, एक दो दिन हमारी एनालिसिस सही नहीं जाती है बट ओवरऑल द रिजल्ट सही होता है, वो आज हमें देखने को मिल गया था। सो लेट्स वेट, देखते हैं कि किस तरीके से मार्केट जाती है and have a very good bye bye.